कांग्रेस के दिग्गज नेता पूर्व मंत्री लाखन सिंह यादव ने बंसल न्यूज से बातचीत में कहा कि मध्य प्रदेश में भी किसानों के भारत बंद का असर दिखाई देगा। निकाय चुनावों को लेकर लाखन सिंह ने कहा कि मैं चाहता हूं युवाओं को मौका मिले। साथ ही उन्होंने कहा कि प्रदेश में संगठन स्तर पर फेरबदल होना तय है। अगला नेता प्रतिपक्ष कौन होगा, ये फैसला हाईकमान करेगा। यूथ कांग्रेस अध्यक्ष पद चुनाव में पार्टी के दिग्गज नेताओं के हस्तक्षेप पर लाखन यादव ने कहा कि ये युवाओं का चुनाव है और लोकतांत्रिक प्रक्रिया से हो रहा है, इसलिए बड़े नेताओं को इससे दूर रहना चाहिए।
कांग्रेस के दिग्गज नेता और पूर्व मंत्री लाखन सिंह यादव हमारे साथ हैं। मध्य प्रदेश में भी अब किसान आंदोलन जोर पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। सर, कांग्रेस किस तरीके से समर्थन देगी किसानों के आंदोलन से को? अब तक दूर थे आप इस पूरे आंदोलन से।
देखिए, किसानों का आज ग्यारहवा दिन है आंदोलन को। किसान ग्यारह दिन से पूरे देश में हाहाकार मचा हुआ है। किसानों का जो दुर्दशा भारतीय जनता पार्टी ने कर रखी है, आज बेचारे अपने हक और अधिकार के लिए वो देश की सरकार के सामने हाथ फैलाए खड़े हैं। और मैं ये देख रहा हूँ कि जो सरकार, मेरा ये कहना है कि यदि हमारे लिए, मेरे लिए आप कोई अच्छी पॉलिसी ला रहे हैं और उस पॉलिसी से मैं ही संतुष्ट नहीं हूँ, तो फिर मुझे लगता है कि आपको वो पॉलिसी वापस ले लेना चाहिए। किसानों के लिए तीन बिल लेके आए और किसान उससे संतुष्ट नहीं है, किसान को वो बिल्कुल किसी भी कीमत पे पसंद नहीं है और हकीकत भी है उन्हें पसंद आना भी नहीं चाहिए। तो मुझे लगता है ऐसी स्थिति में सरकार को ये तीनों बिल वापस ले लेना चाहिए और वापस लेने के साथ किसान जो आंदोलन की राह पर ग्यारह दिन से उनका पूर्णतः समर्थन करके और उनकी बात को मानने के लिए उन्हें बाध्य होना चाहिए।
सर, नगरीय निकाय चुनाव भी अब नज़दीक आ रहे हैं, तो कांग्रेस युवाओं को प्रमोट करेगी सर? इन चुनाव में युवाओं को मौका दिया जाएगा?
निश्चित तौर पर आज का ज़माना युवा वर्ग का ज़माना है और हम चाहते हैं कि नई पीढ़ी आ गया और नए लोग आएंगे तो मुझे लगता है हमारी पार्टी को भी ताकत मिलेगी।
सर, संगठनात्मक फेरबदल की मांग लगातार उठ रही है, आने वाले समय में प्रदेश कार्यकारिणी नए रूप से सामने आएगी?
बिल्कुल निश्चित तौर पर, चूँकि कमलनाथ जी दो दो पदों पे काफ़ी समय से हैं, वैसे उन्होंने पूर्व में भी एक पद को छोड़ने की बात की थी, लेकिन हमारी अध्यक्ष जी ने उस समय ब्रेक कर दिया था और मुझे लगता है वो एक पद को छोड़ेंगे या जो भी है हमारा जो हाईकमान तय करेगा उस पर हम लोग डिपेंड है।
नेता प्रतिपक्ष पद के लिए आपका नाम, बाला बच्चन जी का नाम, सज्जन वर्मा जी का नाम आगे चल रहा है, इस पर क्या प्रतिक्रिया है सर आपकी?
देखिए, नेता प्रतिपक्ष मैंने कहा ना कि ये भी हमारा हाईकमान तय करेगा, सारे माननीय विधायक लोग बैठेंगे, इस पर चर्चा करेंगे और उसके बाद तय होगा कौन रहेगा नेता प्रतिपक्ष।
सर, यूथ कांग्रेस के भी चुनाव है कि तमाम बड़े नेताओं की प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई है, सभी लोग अपने अपने कैंडिडेट्स को जिताने के लिए जोर आजमाइश करते हुए नजर आ रहे हैं।
देखिए, यूथ कांग्रेस ये नए युवाओं का चुनाव है और मुझे लगता है कोई न कोई युवा किसी न किसी से जुड़ा हुआ है। मुझे लगता है कि सीनियर लीडरों को इसमें इंटरफियर नहीं करना चाहिए। नौजवानों का चुनाव है, सभी नौजवानों को आगे आना चाहिए। हमारी उनको शुभकामनाएं कि वो आगे आएं और मुझे लगता है स्वतंत्र होकर ये चुनाव लड़ा जाए तो बेहतर होगा।
कांग्रेस के दिग्गज नेता लाखन सिंह यादव हमारे साथ थे और साफ तौर पर उन्होंने कहा है कि कांग्रेस में नए फेरबदल जल्द ही देखने को मिलेंगे। पार्टी मजबूती के साथ नगरीय निकाय का चुनाव लड़ेगी। साथ ही युवा कांग्रेस को चुनाव को लेकर उन्होंने अपनी बात कही है कि बड़े नेताओं को इसमें इंटरफेयर नहीं करना चाहिए और पूर्ण रूप से लोकतांत्रिक तरीके से ये चुनाव संपन्न होने चाहिए। कैमरामैन विजय शेखर के साथ बंसल न्यूज़ के लिए भोपाल से वासु।